हेलो प्यारे बच्चों, बच्चों कैसे हैं आप सभी, I hope की सभी अच्छे होंगे बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा 5 के विशे नेतिक सिक्षा के सब्तहा 24 की वर्क सीट को सॉल्ब करेंगे जो की EDMC के द्वारा दी गई है बच्चों आपकी इस वर्क सीट का टॉपिक है आलस्ये मत करो तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियो के नॉटिफिकेशन मिलते रहें तो शुरू करते हैं प्यारे बच्चों आलस्ये का रोग जिस किसी को भी जीवन में पकड़ लेता है तो फिर वह समर्थ नहीं पाता कई बार वेक्ति कुछ करने में समर्थ होता है फिर भी उस कारे को टालने लगता है और धीरे धीरे कई अफसर भी हाथ से निकल जाते हैं तब पश्यत आपके अलावा और कुछ नहीं बसता तो बच्चों यहाँ पर पढ़ेंगे हम कहानी आलसी सिस्य की एक बार की बात हैं कि एक आस्रम में एक सिस्य अपने गुरू का बहुत आदर और सम्मान करता था परंतु पढ़ने और काम करने में बहुत आलसी था हालांकि वै कार्य करता जरूर था परंतु दीर्ग सूत्री अथार्थ जब कोई कार्य करना चाहिए तब नहीं बाद में करने की सोचता था उसके गुरू उसके इस सभाव से बड़े चिंतित रहते थे कि कहीं अपने जीवन में असफल होकर संगर्स में नफस जाए ये ऐसा वेक्ति है जो बगेर परिष्टम के ही फल पाना चाहता है हमेशा सुवसर की तलास में रहता और भाग्य के भरोसे ही जीवित है ऐसे में गुरू जी ने उसका उद्धार करने की सोची उन्होंने सिस्या को सूरे उद्धार के समय अपने पास बुलाया और सफेव पत्थर का एक टुकड़ा दे कर बोले ये एक जादूई पत्थर है मैं अभी दूसरे कहां जा रहा हूँ तब तक तुम इसे रख लो इस पत्थर को जिस भी लोहे की वस्तु से इस पर कराओगे वे स्वन में बदल जाएगा स्वन इट मीन सोने में लेकिन दूसरे दिन में सूरे अस्त के बाद लोटूंगा तो इसे तुम्हें लोटाना होगा बस कल सूरे अस्त तक का ही समय है तुम्हारे पास वे पत्थर देखकर गुरू जी चले गए होगा वैसा होगा बस इसी कल्पना में उसने अपना पूरा दिन गुजार दिया फिर दूसरे दिन जब वह प्रात्यकाल उठा तो उसने सोचा कि आज तो स्वन बनाने का अंतिम दिन है सूरे अस्त के समय तो गुरू जी लोटाएंगे आज तो इस पत्थर का उप्योग करना बहुत जरूरी है हालांकि अभी तो पूरा दिन पड़ा है घर में तो बहुत कम लोहा है इन्हें तो बाद में देखेंगे पहले तो मैं बाजार से लोहे के बड़े-बड़े सामान खरीद कर ले आता हूँ लेकिन कौन से सामान खरीदू ऐसा सामान खरीदना होगा जिसमें भारी लोहा हो लोहे के खंबे तो कहीं न कहीं मिलते होंगे नहीं खंबो को तो घर पर लाना मुश्किल होगा खेर ठीक है यह तो कर ही लेंगे पहले खाना खा लेते हैं फिर भोजन करने के चकर में दोपैर हो जाती है भोजन करने के बाद आलसे चा जाता है तो वैस सोचता है कि अभी तो सूरियास्त में बहुत समय है बाजार का काम तो एक घंटे में निप्टा लेंगे पहले थोड़ा सो लेते हैं चार बजे उठकर बाजार जाएंगे और एक जटके में सभी लोहे के सामान खरीद कर घर ले आएंगे और बस फिर हो जाएगा काम स्वार बनाने का ऐसा सोच कर वह सो जाता है। आलसी व्यक्ति ज्यादा ही गहरी नीद आती है वह नीद की गहराईयों में खो गया और जब नीद खुली तो देखा कि बस अब तो सूरेस्थ होने ही वाला है अब वह जल्दी जल्दी बाजार की तरफ भागने लगा आदे रास्ते में सोचने लगा कि अरे वह पत्थर भी स पास रखने दीजिए लेकिन गुरुजी कहते हैं कि नहीं यह नहीं हो सकता अब तुम अफसर चूप गए गुरुजी के मना करने के बाद सिस्या का धनी होने का सपना चूर चूर हो गया एक कर्मने आलसी और भागय के भरोसे रहने वाला मनुष्य जीवन में कभी कुछ न समय से करना चाहिए आलस हमें जकड़े इसके लिए कई काम किये जा सकते हैं जैसे कि समय पर सोना और समय पर जागना अपना हर काम के लिए समय सुनिश्चित करना दिन के कामों के लिए टाइम टेबल बनाना आज का काम कल पर नहीं टारना तुम इन से क्या क्या करते हो यह बताओ मैं यह सभी काम करता हूं तो बच्चो आप जो भी कारे करते हैं इन में से आप उन्या लिखेंगे देखो बच्चो यहां पुराने अकबार ओपर केवल काला स्केच पैन का प्रियोग करके सुन्दर चित्र बनाए गए हैं तुम भी बनाने की कोशिस करो तो बच्चो आप यह देख सकते हैं यह न्यूस पेपर हैं इन पर काले स्केच पैन से यह चित्र बनाए गए हैं पेड का है बच्चो पतियां है वर्डस है तो आप भी इसी तरीके से चित्र बनाएंगे बच्चो यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सिर करना न भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू